हलो एवरीवन, वेलकम टू लर्नर भी, आइम शिवानी चाहान, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास 6 साइंस का चप्टर 5, सेपरेशन अफ सबस्टेंस की पहले हम पूरी समरी देखेंगे, फिर इसके जो कीवर्ड से उसको पूरा समझेंगे और उसी की हेल्प से हम पूरा का पूरा चप्टर ये समझ लेंगे, तो देखें, स्टार्टिंग में हमें समरी में दिया हुआ है, हमीं बता रखा है कि मैथट अफ सेपरेशन क्या-क्या होते है, तो आपके एक्जाम में री कुषिशन आ सकता है, मैंशन, वाट आदा मेथजों क्वेशन, मैंजो कि सारे प्रॉसर क्या होते हैं हम पता लींगे हुट है हाथ से पिक कर के चीज़ों को साफ कर लिया जैसे कि चावल आपने इषया घर में और ऐसे कि चावल साफ किये जाते ही हाथ यह फूटा कर के कंद्धगी को हटा दिआ जाता है कंकर्व अगरा को Vinoehing का मतलब होता है हवा की साहिता से अगर आप किसी चीज़ को साफ करते है तो Seving होता है कि चानना जिसकी छानते नाता चानते औहोсть लो होता है Sedimentation में क्या होता है कि जो Particles है वह मतलब जैसे कि liquid है और उसमें ओपर की तरफ sand की कुछ है तो उसकी help से मतलब नीचे सैटल हो जयाते हैं जो भी पारипटिकल्स होते हैं और जो होती हैं गरीट होती है जाती है जीतेशन सीमिलर प्रास्च लगते हैं यहां षर्ण के लगा है किunk done है कि उसके साथ अच्छे से पूर एक्स्प्रेंग गरूंगी फिल्टरेशन होता है जिसे कि अब चाय चानते हैं तो वह फिल्टरेशन होता है तो यह सारे के सारे मैंतर्ड्स ओफ सेपरेशन होते हैं यह खाल जू है एक अगे इस में हैसकि स्टोन्स निब इसेपरेटिट अंगेंस नदे दिया थे कि हसक और स्टोन कंकर वगरा जो वो होते हैं न कि कंकड पत्थर वगएरा हमारे अनाज में ग्रेंज क्या होते हैं गेहूं हो गए चावल हो गए ग्रेंज में जो कंकड पत्थर आजाते हैं उसको अब हाथ से उठा करके अलग कर सकते हैं तो हैंड पिकिंग से ग्रेंज को सेप्रेट करा जा सकता है हस्क separated from heavier seeds by heavier seeds of grains by winnowing तो इसमें क्या होता है कि हस्क जो है उसको separate किया जाता है from heavier seeds of grain grain के जो seeds होते है ना उसमें से उसके हस्क को मतलब उसकी जो covering सी होती है या जो खराब अनाज होता है उसको ना हावा की है अब ही पिक्चर में आपको दिखाऊंगी जब कीवर्ड एक्सपेंड करूंगी तो विनोईग अभी बता देते हूं चलिए देखें हमें आप आपकी बुक में दिया हुआ है काफी अच्छा सा कि किस तरीके से विनोईग किया जाता है और हावा की हैप से साफ किया जाता है तो देखें जो च्छ可ण डाइप की होती है स को सो अ बोलते हैं इंगलीश में हास्क जो है जो अन्वांठेड़ी चीज होती है ग्रेंड के ओर उपर वह उड़ जाता है औरनीचे जो ग्रेंड है वो आ जाता है ये विनोईग होता है फिर आगे देखते हैं समरी में हमें क्या बताया क्या है हस की वाला देख लिया हमने डिफरेंसे इन साइस ऑफ पार्टिकल सिना मिक्षर इस इूटिलाइस्ट तो सेपरेट देम बाइदर प्रोसेस ऑफ सीविंग फिल्टरेशन क्या होता है तो आटा को क्यों चानते हैं लग ना तो दिफरेंसन साइज ऑफ पार्टिकल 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 जो अगर अलग साइज всем की छीजु को आपको अलग करना है तो आप सीवेंग या फिल्टरेशन का सहायता ली सकते हैं नेक्स आता है इसमें in a mixture of sand in water जब sand मिट्टी और पानी का mixture होता है heavier sand particles settle down at the bottom and the water can be separated by decantation तो आगर आपको मिट्टी वाला पानी है उसको अलग करना है तो देखिए आप क्या करिए उसको एक बाल्टी में रखके छोड़ दीचे तो क्या होगा मिट्टी नीचे की तरफ जम जाएगी और पानी ऊपर की तरफ आजाएगा फिर आप पानी निकाल सकते हैं तो यह decantation हो गया अब हैस में filtration can be used to separate component of a mixture of an insoluble solid and liquid फिल्टरेशन का इस्तमाल कर सकते हैं हम लोग mixture में से separate करने के लिए insoluble solid और लिक्विट को तो insoluble solid जैसे कि माल लीचे फिल्टरेशन से आप पानी में पत्थर बढ़े हैं चोड़े चोड़े कंकर बढ़े हैं तो आप फिल्टर कर लीचे उसको छन्नी में चांद दीचे तो कंकर जो है वो चन्नी पे आपके रह जाएंगे चन्नी पे और पानी नीचे चला जाएगा त फिल्टरेशन का समारा पैसे कर सकते हैं फिर आता है इवापोरेशन तो इवापोरेशन इस प्रोसेस इन विच लिक्विट गेट्स कन्वार्ट इंटू वेपर तो इवापोरेशन ऐसा प्रोसेस है जिसमें जो लिक्विट है वो वेपर में कन्वर्ट हो जाता है एक्जाम होता है जिसमें liquid vapor में convert होता है इस process को हम evaporation कहते हैं और evaporation can be used to separate a solid dissolve in a liquid so evaporation का समाल आप लोग कर सकते हैं separate करने के लिए एक solid को अगर solid dissolved होता है ना तो उस solid को हटाने के लिए liquid तो saturated solution ऐसा solution होता है जिसमें और जादा solute नहीं dissolve हो सकता तो देखिए ऐसा होता है आपने एक ग्लास पानी दिया उसमें आप चीनी घोल रहे है आपने तेमप्रेचर नहीं बढ़ा आपने उस पानी को गरम नहीं किया नॉमली पानी है वह और आप उसमें चम्मस चीनी घोल र जाएगा तो saturated solution ऐसा solution होता है जिसमें और जादा amount गुली नहीं सकता है no more of that substance can be dissolved तो वह चीनी और पानी का चो एक्जामपल है उसमें अगर आप पानी में चीनी डाले जा रहे है उसको गोले जा रहे है पानी ऐसे का इसा ही रख रहे है तो और चीनी उसमें नहीं गुलेगी तो जो solution बनेगा वो saturated solution बन जाएगा next आ है इसमें more of a substance can be dissolved in a solution by heating तो मैंने आप आप बताया कि अगर आपको और डिलाव करने सब्सेंस तो आप उसको कर लिजेए हीट कर लिजेए हीटिंक के बादब और सब्सेंस समें डिसॉल्फ कर सकते हैं नेक्स आता है water dissolves different amount of soluble substance in it, तो water अलग अलग amount जो है, कई तरीक पानी में कई सारी चीज़े गुल सकती है, और हो सकता है कि चीनी कम खुले और नमक जादा गुल जाए, तो ऐसा भी हो सकता है, अब हम देखते हैं keywords, keywords churning का मतलब होता है, किसी चीज को churn करना मतलब तोड़ना चोटे तुकडो में, condensation का मतलब होता है, जैसे कि कोई चीज भाब बन के उपर उड़ी, उपर उड़ी भाब बन के, जीक है, वो liquid form में आ गई, liquid form से, sorry, भाब बन के उपर उड़ती है, तो वो gaseous form में आ जाती है, पहले वो भाब बनी, पानी था, पानी liquid होता है, liquid भाब उड़ता है, तो वो वेपर बन जाता है, वेपर एक gaseous form है, तो condensation के process में क्या होता है, कि जो liquid था, वो gas बना, फिर gas से, अगर वो liquid वापस से liquid बन रहा है, मतलब, देखें, वेपर एपरेशन, condensation दोलों में आपको बता देते हूं, ये एक पान है, नीचे से gas जल रही है, पानी है, इसमें liquid है, ये भाब बन रही है, तो जो भाब बन रही होती है, तो उसी का कहते हैं, उस process को, उस process को, हम भाब बनने के process को, हम evaporation कहते हैं, चीक हो गया, ठीक है, तो अब पानी से, क्या हुआ, liquid से क्या बनता है, liquid से gas बनती है, तो liquid से gas बनने के process को evaporation कहते है, अगर फिर से लीकुड बन जाता है मतलब क्या हो रहा है गैस थी गैस से लीकुड बन गया फिर से तो क्या बन जाएगा लीकुड अगर बन गया तो जो प्रॉसेस होगा उस प्रॉसेस को हम कंडेंसेशन कहेंगे ओफुली आपको समझ में आगया होगा ठीक है इवापोरेशन केंप कंदैरक्टनेश्थेक्टन तो आपने चाय जां ली तो फिल्टर कर लिक रिक रेगारों थे मैं मैं उठाकर गलग कर देना कि आब शेट तो देख्यूरीटर सोल्यूशन देख रिया सेयoire डीशन 376μ です फिलूस्टनेशन report वहीं सब्स्टिंस ना घुल पाई एक particular temperature पे, मैंने आपको example दिया था, कि आप पानी में चीनी घोल रहे हैं, आपने काफी देर तक घोल ली तो घोल गे, बर टेक पॉइंट ऐसा आएगा, कि और चीनी उस पानी में नहीं घोल पाएगी, इसका मतलब वो solution जो है, वो saturate हो गया है, और चीनी वो नहीं घोल सकता, सेडिमेंटेशन भी में आपको समझाऊंगी, डिकेंटेशन, सेडिमेंटेशन दोनों, सीविंग का मतलब होता है, चनी से चानना, जैसे आप आटा चानते है, solution का मतलब होता है, कोई लिक्विड है, उस लिक्विड में कोई भी चीज आपने डाली हुए, सबोसकर नमक डा सब्रेशन, तो कि यह ब vide देखें, उसे शरेender में, अच्छे से समझा आ जाता है, यह देखे, थ्रेशिं बदेखे क्या करते हैं, यह यह पर थ्रेशिंग हो रही है, तो प्रोसेस ताम बद थू रूपरेशन, तो process that is used to separate grain from stock is called threshing in this process stocks are beaten to free the grain, so threshing क्या को होता है आपने ग्रें ले लिए ये देखिए इसके हाथ में ग्रेंस है इस पे दूसरी किसी और चीज से इस पे मारा जाता है तो extra चीज जो है वो अलग हो जाती है ग्रें नीचे के चाते है तो the process that is used to separate grain from stock grain को stock से अलग करना है इस process को threshing कहते है इस process में क्या होता है stocks are beaten to free the grain seeds stocks को beat किया जाता है मारा जाता है ताकि वो grain से यहूं से अलग हो जाए इसे हम threshing कहते है renewing man आपको बता त्याता है हवा की help से process of separating component of a mixture renewing is used हवा की help से when the wind is used to separate things from a mixture is called renewing renewing is used to separate heavier and lighter components of a mixture by wind or blowing air हवा के मदद से इसमें किया जाता है heavy substance को lighter है एक substance हवी होना चाहिए अगर आपको renewing से करना है तो एक हलका होना चाहिए तो गेहूं जो है इसमें वो heavy होता है और गेहूं के उपर जो covering होती है stock की वो हलका होता है तो वो हवा से ओठ जाता है तो विनोइंग हो गया threshing हो गया सीविंग का मतलब देखे चानना होता है जो आटा चाहनते है sedimentation decantation and filtration तो यह देख लेते हैं हम लोग क्या होता है तो sedimentation होता है when the heavier component in a mixture settles after water is added to it process is called sedimentation ठीक है तो पानी था चीक है पानी यह है आपने क्या किया कि heavier component in a mixture इसमें पानी था और रेत रेत पानी से हैवी होती है तो नीचे की तरफ बैठ जाएगी रेत और फिर आप पानी को से से हटा देंगे तो यह होता है sedimentation तो डिकेंटेशन में क्या होता है काफी समलर रहे वें द वाटर अलांग विद ड़स्ट इस रिमूवड दप्रोसेस कॉल डिकेंटेशन मतलब मिट्टी और पानी दोनों को रिमूव किया जा रहा है डिकेंटेशन का प्रोसेस जो है अब दाल साफ कई होगी शाद आपने अँन साफ करते वें देखा हो गा sist को तो पानी से ताल को दोते हैं तो पानी को भील घटाते हैं दाल के जाटी होई जो गंडगी होती है न उसको भी हटा देते हैं तो उस वाले प्रॉसेस को हम लोग क्या कहते हैं डिकेंटेशन कहते हैं और इसमें हम लोगों को फिल्टरेशन तो वही टी लीव वाला एक्जामपल देखेंगे फिर आगे पताया किया कि सेम प्रिंसिपल इस फॉर सेप्रेटिं मिक्षर फू लीकृट्स दें दो नॉट मिक्स विछ विच अधर दो लीकृट्स जो एक दूसरे से मिक्स नी होते उनको सप्रेट करने के लिए भी टीकेंटेशन इसमाल कर सकते हैं जैसे क्या इसमें एक्जामपल दे रखा है और एं मतलब ऐसा होता है कि आपने पानी था पानी में आपने तेल डाल दिया फिर अगर आपने कुछ देर तक नहीं उसको ऐसे छोड़ दिया तो आम देखेंगे कि पानी ऊपर की तरफ पानी जो है वो नीचे बैठ जाएगा और तेल पानी के ऊपर देने लगेगा तो टॉप ल आपको पता दिया था प्रोसेस फ कन्वेज द वाटर इंटु वाट वैपर इसकोड को एपोरिशन वाट पॉर्ट को वाटर वीपर जब बनता है तो इवपर देशिंग कहते हैं और कंदेंसेशन है प्रोसेस फ कन्वरजिन वाटर वेपर इंटू लिक्विट फर्मए saturated solution का हो जाएगा the solution in which no more substance can be dissolved is called saturated solution में ने आपको salt and water का या फिर sugar water example दिया था तो पूरा का पूरा हम लोगों ने chapter समझ लिया है किस की help से keyword or summary की help से तो आपको कैसा लगा विडियो बता सकते हैं अच्छा लगा तो करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए अपने फ्रेंज के साथ भी शेयर करिए थैंक यू